नमस्काल दोस्तों करेड़ा चैनल को सब्सक्राइब करें तक हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेसन आपको मिलती रहे आज की वीडियो में हम एक बहुत ही कमाल के डॉपी पर बात करेंगे क्या प्राइवेट जॉप के साथ गौवर्मेंट जॉप पाया जा सकता है पूरे वीडियो में हमीचीत बारें बात करेंगे पूरा ख्यान से देखेगा तभी आपको समझ में आगा की क्या प्राइवेट के साथ गौवर्मेंट जॉप पाया जा सकता है या नहीं पाया जा सकता है देखो जो private job होती है ना complicated तो होती है obviously मेंको भी लगता था पहले नहीं लेकिन ये fact है tension ज़रूर होता है लेकिन क्या आपको लगता government job में problem नहीं होती है obviously मेरा एक friend है दो तीन friend है ऐसे जो government job में है मेरे से ज़्यादे tension में रहते हैं मैं private job करता हूँ लेकिन मेरे से ज़्यादे वो लोग tension में रहते हैं चीज़े दिखती हैं उनके face पर चीज़े समझ में आते हैं उनके face पर म्यूचे और उनको ले लो तो ऐसे लगेगा मेरे उनकी में 10 साल age गया है मेरे same age group के हैं तो वो चीज़े जो आपको factors बहुत matter करते हैं सबसे पहले कि वो लोग मैं बता दूँ कि private job ही करते थे एक time था कि वो लोग private job करते थे मैंने अपना business से start किया digital industry में अपनी website, youtube channel, other things, service provider ये सारे काम मैंने start किया मुझे as a businessman बनना था overall मैंने करियर में decide कर लिया था कि मुझे business industry में जाना है और मैंने business industry में कदम रखा और यह जो मेरे कुछ और फ्रेंड जोब में जाना चाहते थे एक बंद है कि मैं example दे रहा हूं आनन्द नाम है वो बंदा private job करते करते NDPC में जॉब कर लिया इंडिया रेलेवे में जॉब कर लिय दूसरा बंदा private job करते हुए मेरा फ्रेंड था प्राइवेट जॉब करते हुए उसने फिर इंसुरेंस के लाइसी में जॉब पाया एक और बंदा है जो प्राइवेट जॉब करते हुए अपने PCS रैंग पे SSCJ समझ लीजिए SSCGL उसने क्रैक किया इंकम टैक्स ऑफिसर ब बने तो मुझे लगता है कि अगर आपके लिए बेस्ट ऑप्सन है कि अगर आपके फैमली में प्राइमली में प्राइमली में इसू है तो भाईया private job join करो आप क्योंकि जब आप प्राइवेट जॉइन करते हो ना तो वहां पे जो मनी वाली प्रॉब्लम होती है वह आपकी दूर हो जाती है जो आप जॉइन करते हो तो जो पैसे वाली में निसु होती है वह आपकी लाइफ से दूर हो जाता है मजलब कि जब आपकी life में पैसा रहेगा तो धिमाग आटोमेटिक काम करता है और दिमाग आटोमेटिक काम करता है और आप बहुत कुछ कर भी सकते हो तो एक मैंने बता है अगर अच्छी family से belong करते हो family support कर सकती है तो government job first priority रख लो अगर अप interested हो तो अगर business industry में आना चाहते है तो private job से बेतर कुछ है ही नहीं लेकिन अगर आपके family में issue है और आप government job में आना चाहते है family support नहीं कर पा रहे तब के लिए private job के साथ government job की तैयारी करना best option है अभी आप देख लो, मलो 8 गंटे 9 गंटे काम करते हो उसके बाद भी 2-3 गंटे निकाला जा सकता है, क्योंकि वो लाइफ का पीक पॉइंट होता है, वो हमारी एज ऐसी होती है, कि हम active होते हैं, body active हो रहती है, सब कुछ active होता है, तो वहाँ पे हम अपने career में एक नई direction को लेके जा सकते हैं, लिखिट वही जब एज बढ़ने की तयारी करते रहेंगे, तो उसमें यह होगा private job में तो लगें लगें, अगर government job में नहीं सफल हो पाते हैं, तो private job में एक smoothly career आपका बन सकता है, तब तक आप 2-4 सा जो government job की तयारी में बरबाद करोगे, या private में एक अच्छा सा career आपका बन चुका हो, हाँ, tension तो होती है, वो आए दिन tension होगा है, हर हपते tension होगा कि प्रोजेक्ट पे खाम करें नहीं हो रहा है, चीज़े complicated अभी 5-day working हो गया है, तो 5-day working का utilization करो यार मैं भी बहुत utilization का था, ये YouTube, other चीज़े, बहुत सारी चीज़े मैं part-time ही करता, अपनी website पे, तो इस time का utilization करना life में बहुत ज़र ना ना बोले, thank you, जय हिंद, नमस्कार दोस्तों